नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel ABS classes में। दोस्तों, हम इसमें शिक्षा संबंधी वीडियो अपलोड करते हैं। इसमें आज हमारा एक जबरदस्त टॉपिक लेके आया हूं दोस्तों, ओलंपिक खेल, मतलब ओलंपिक के बारे में, ठीक है ना। भारत का स्थान कौन से स्थान पर ओलंपिक में है, कौन से सन में कौन सा स्थान था और इसमें भारत कितने रजत रजत पदक और स्वर्ण पदक और कांस्य पदक जीता, इसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। इसमें हमारा कुछ ना कुछ हर एक पेपर में लगभग चार से पाँच नंबर पूछे जाते हैं। इसको हम एक ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। दोस्तों, यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ध्यान रहे दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, हमारा टॉपिक है आज का ओलंपिक खेल, ठीक है ना। ओलंपिक खेल के बारे में हम बात करेंगे। दोस्तों, जो हमारा फर्स्ट वीडियो था ओलंपिक से संबंधित, उसमें पूरे मतलब इतिहास उसका बता दिए हैं। और इसके बाद हम जो ओलंपिक के जो मोटो हैं और ओलंपिक के जो फ्लैग हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे कि इसका उद्देश्य क्या है, कथन क्या है और इसका जो झंडा है फ्लैग, वो किस कलर का बना हुआ, किस देश को संकेत करता है, इसके बारे में हम बात करेंगे दोस्तों। तो चलिए हम बात करते हैं। पहला हमारा फैक्ट है 1920 का ओलंपिक, ठीक है ना। 1920 में जो ओलंपिक हुआ था, जैसे कि हमने बात किया था दोस्तों, फर्स्ट वीडियो हमारा जरूर देखिए दोस्तों, उसमें एक एक चीज़ बताया गया है और भारत का स्थान भी बताया गया है। तो इसमें हम देखेंगे जैसे जो हमने फर्स्ट वीडियो में बात किया था दोस्तों कि जो ओलंपिक का शुरुआत हुआ था, ओलंपिक का शुरुआत हुआ था दोस्तों अठारह सौ छियानवे, ठीक है ना। अठारह सौ छियानवे में ओलंपिक की शुरुआत हुई थी, ठीक है। तो इसमें हम देखेंगे दोस्तों कि चार साल बाद 2000 हुआ, 2000 से हम चार चार साल जोड़ते गए तो हमारा आया दो उन्नीस सौ बीस में। 1920 में जो ओलंपिक हुआ था दोस्तों, तो इसके पहले जो 1916 में होना था दोस्तों, वह प्रथम विश्व युद्ध की वजह से नहीं हो पाया था। इसके बाद जो हुआ 1920 में, 1920 का जो ओलंपिक था दोस्तों, वह एंटवर्प बेल्जियम में हुआ था। बेल्जियम देश, इसकी राजधानी जो एंटवर्प है, ठीक है। इसमें जो है ओलंपिक फ्लैग को जोड़ा गया, ओलंपिक झंडा को जोड़ा गया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। इसमें जैसे आता है कि जो किस ओलंपिक, किस सन में, किस ओलंपिक सन में, ठीक है ना, जो ओलंपिक झंडे, ओलंपिक फ्लैग को जोड़ा गया, ओलंपिक फ्लैग को जोड़ा गया, तो ये जोड़ा गया 1920 में दोस्तों। इसमें हम देख लेंगे, इसमें पांच चक्र होते हैं, पांच चक्र होते हैं, ठीक है ना। इसमें पांच चक्र होते हैं दोस्तों, पांच चक्र, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच। ये जो है तो इसमें देखेंगे कि ये हमारा जैसे ये हमारा यहाँ पे हमारा पीला कलर होता है दोस्तों, ठीक है ना, ये नीला कलर होता है, ये हरा कलर होता है, ये लाल कलर होता है, ठीक है, और ये हमारा काला कलर होता है। मतलब पांच कलर होते हैं इसमें, अलग अलग कलर के फ्लैग होते हैं। तो इसमें देखेंगे पीला में, पीला जो है ये पीला वाला, ये हमारा पीला हो गया, ये प्रदर्शित करता है एशिया को, ठीक है ना, एशिया को प्रदर्शित करता है, एशिया महाद्वीप को। नीला जो है यूरोप महाद्वीप को प्रदर्शित करता है, संकेत करता है, और हरा ऑस्ट्रेलिया को, काला जैसे हम इसमें देख सकते हैं काला द्वीप किसे कहा गया, काला महाद्वीप किसे कहा जाता है, अफ्रीका को, तो याद कर सकते हैं अफ्रीका। लाल south America, south north America को जो ये संकेत करता है लाल, लाल कलर साउथ नॉर्थ अमेरिका को संकेत करता है। अब इसमें हम नेक्स्ट देखेंगे इसका दोस्तों कि इसका मोटो क्या है, उद्देश्य क्या है दोस्तों। जो ये ओलंपिक ओलंपिक है, ओलंपिक का इसका उद्देश्य क्या है, मोटो क्या है और कब दिया गया, कौन दिया, इसके बारे में हम बात करेंगे दोस्तों। हमारा ये जो है ओलंपिक मोटो, ओलंपिक मोटो मतलब ओलंपिक उद्देश्य, तो इसमें दिया था किसने, फादर डिडोन ने। फादर डिडोन ने अठारह सौ सतासी में दिया था। कब दिया था दोस्तों, अठारह सौ सतासी में। कथन क्या था दोस्तों, लैटिन भाषा में, लैटिन भाषा में कहा गया इसे सीटियस अल्टियस फोर्टियस, सीटियस अल्टियस फोर्टियस। दोस्तों ये आता है, क्वेश्चन आता है दोस्तों कि ओलंपिक का जो मोटो है वह क्या है, तो ये लैटिन भाषा में इसे कहा गया सीटियस अल्टियस और फोर्टियस। इसका जो अर्थ होता है दोस्तों, अर्थ होता है इसका हिंदी में जो अर्थ होता है सबसे तेज, सबसे ऊंचा और सबसे बलवान। ये है ओलंपिक का कथन। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। जैसे इसमें हमने फ्लैग के बारे में बात किया तो उसी प्रकार से ये जो है अठारह सतासी में जो ये जो कथन दिया गया था। इसके बाद हम देखेंगे इसमें जो नेक्स्ट हमारा है शपथ, ठीक है ना, शपथ हो गया। और इसमें हमारा फिर हो गया ओलंपिक में भारतीयों ने स्वयं भाग लिया, ठीक है ना, ओलंपिक में भारतीयों ने 1920 में स्वयं भाग लिया। इसके पहले अंग्रेजों द्वारा भेजे जाते थे। जैसे कि इसमें हमने देखा जैसे कि उन्नीस सौ उन्नीस सौ में जो हमारा भारत भाग लिया था स्टार्टिंग में, ठीक है ना, तो इसमें जो 1920 है, 1920 में जो हमारा 1920 में 1920 में जो भारतीय मतलब जो भारतीय खुद के दम पर भेजे गए थे, ठीक है ना, भारतीय खुद के दम पर खेले गए, खेलने गए थे। और इसके पहले जो है 1920, उन्नीस, उन्नीस सौ में, उन्नीस सौ चार में, मतलब हर एक चार साल में अंग्रेजों द्वारा भेजे जाते थे। लेकिन जैसे इसमें एक वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों ये कि क्वेश्चन आता है कि जो ओलंपिक में भारतीयों ने स्वयं भाग कब लिया, स्वयं भाग कब लिया, तो वो लिया था दोस्तों 1920 में, 1920 में लिया था जो स्वयं भाग लिया था। इसके पहले जो, इसके पहले जो वो अंग्रेजों द्वारा भेजे जाते थे। नेक्स्ट हम देखेंगे दोस्तों, दोस्तों हम इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट ओलंपिक सन, ओलंपिक खेल के बारे में बात कर रहे हैं, जहां से क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं, चाहे वो एम पी एस आई हो या फिर U P S C, M P P S C, कुछ भी हो, उसमें से रेलवे हो, कहीं ना कहीं से खेल से ज़रूर क्वेश्चन आते हैं दोस्तों। दो या तीन चार क्वेश्चन आते हैं, उसमें हम ओलंपिक का क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है, उसके बारे में हम बात करते हैं। तो हम देखेंगे नेक्स्ट हमारा जो 1972 का ओलंपिक, जैसे उसमें इम्पोर्टेंट 1920 था, उसके बारे में हमने बात किया था। अब ये हमारा है 1972 का ओलंपिक। 1972 का ओलंपिक क्यों जाना जाता है, क्यों फेमस है, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो इसमें हम देखेंगे म्यूनिख, म्यूनिख में जो होने हुआ है वो जर्मनी, जर्मनी के म्यूनिख में जो ओलंपिक हुआ था, ठीक है ना। इसमें यह मुख्य रूप से क्यों जाना जाता है, इस ओलंपिक में 11 इजरायली एथलीट फिलिस्तीनी आतंकी, आतंकवादी हमले में मारे गए थे। जो 11 ओलंपिक थे, ठीक है ना, एथलीट खिलाड़ी जो थे, ठीक है ना, वो मारे गए थे का आतंकवादी हमले में, ठीक है ना, जो खेल हो रहा था उस टाइम पे मारे गए थे। इसमें मार्क स्पिट्ज़, मार्क स्पिट्ज़ ने जो तैराकी, तैराकी से संबंधित मार्क स्पिट्ज़ वो बहुत ही तेज मतलब तैरता है, ठीक है ना। तो ये हो गया अमेरिका की, यूएसए के है, ठीक है। जो गोल्ड, गोल्ड जीता था सात अकेले, सात अकेले गोल्ड जो जीता था मार्क स्पिट्ज़ ने, ठीक है ना। यह उस टाइम का सबसे तेज, सबसे तेज जीतने वाला, मतलब सबसे तेज तैराकी में था, ठीक है, और सात गोल्ड जी, जीता था। इसके बाद 2008 में रिकॉर्ड किसने तोड़ दिया, इसका रिकॉर्ड तोड़ दिया दोस्तों बीजिंग चीन में माइकल फेल्प्स, माइकल फेल्प्स तैराकी, ये भी अमेरिका का ही है, यूएसए का। इसने आठ गोल्ड अकेले जीते हैं। इसने पहले देखे सात गोल्ड अकेले जीते थे मार्क स्पिट्ज़ और माइकल फेल्प्स तैराकी, तैराकी से संबंधित है, तो ये आठ गोल्ड जीते अमेरिका से, ठीक है ना। यदि दोस्तों आप देखेंगे, कहीं भी देखेंगे इसके वीडियो यदि आप देखेंगे तो लगेगा कि एक शार्क मछली की तरह चल रहा है, मतलब बहुत ही स्पीड चलता है दोस्तों। तो इसमें इसे कहा गया, इसे कहा गया गोल्डन शार्क, ठीक है ना। गोल्ड, आठ गोल्ड यहाँ से जीते थे और शार्क मछली की तरह चलता है, तो ये कहलाया गोल्डन शार्क के नाम से माइकल फेल्प्स को जाना जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि Michael golden shark, golden shark किस खिलाड़ी को जाना जाता है? तो माइकल फेल्प्स को जाना जाता है। इसमें हम देखेंगे कि ये जो पदक कितने कितने जीते थे, तो माइकल फेल्प्स है, माइकल फेल्प्स ने अभी तक के, अभी तक के माइकल फेल्प्स ओलंपिक में सबसे ज़्यादा पदक जीतने वाले हैं, सबसे ज़्यादा अभी तक के पदक जीतने वाले हैं। इन्होंने गोल्ड तेईस जीते, सिल्वर तीन जीते, ब्रॉन्ज दो जीते, मतलब सबसे ज़्यादा गोल्ड जीते, इसीलिए इन्हें गोल्डन शार्क के नाम से जाना जाता है। तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, कुल अट्ठाईस पदक इन्होंने जीते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे एक ही हमारा जो ओलंपिक है 1960 का, 1960 का जो ओलंपिक है यह क्यों जाना जाता है? तो यह जाना जाता है दोस्तों, ये हुआ था इटली में, इटली में, इटली के रोम में हुआ था ओलंपिक, ठीक है ना, 1960 का ओलंपिक। यह इसलिए जाना जाता है टीवी में प्रसारण हुआ था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें आता है कि टीवी में प्रसारण किस ओलंपिक में हुआ था, तो ये हुआ था 1960 के ओलंपिक में, 1960 के ओलंपिक में टीवी में प्रसारण हुआ था, ठीक है ना। नेक्स्ट हम देखेंगे दोस्तों, इसमें हम देखेंगे दोस्तों ओलंपिक में भारत के पर्सनल विजेता कौन-कौन से हैं और किस सन में जीते दोस्तों, और कब कब, मतलब कि कौन-कौन से पदक जीते हैं, ठीक है ना। तो ये, ये किस किस सन में जीते हैं और किस क्षेत्र से बिलोंग करते हैं, मतलब किस क्षेत्र से संबंधित हैं। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है दोस्तों। जैसे आता है कि केडी जाधव, केडी जाधव किस खेल से संबंधित है, तो ये है कुश्ती से संबंधित। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसी प्रकार से पूछे जाते हैं। तो हम देखेंगे पहला हमारा हो गया पुरुष। पुरुष की बात करें तो उन्नीस सौ तिरपन में, उन्नीस सौ तिरपन में हेलसिंकी में, हेलसिंकी में आयोजित हुआ था, आयोजित हुआ था फिनलैंड में, ठीक है ना, फिनलैंड के हेलसिंकी में आयोजित हुआ था उन्नीस सौ बावन में, जिसमें से थर्ड नंबर में, थर्ड नंबर में कांस्य पदक जीता था, कांस्य पदक जीता था, जो पर्सनल जीता था केडी जाधव, केडी जाधव जो जीता था वह कुश्ती से संबंधित है, कुश्ती से संबंधित, केडी जाधव कुश्ती से संबंधित है, ठीक है ना। तो इसमें जैसे आता क्वेश्चन, केडी जाधव किस खेल से संबंधित है, कुश्ती से संबंधित है। अब इसमें नेक्स्ट हम देखेंगे कि जब यहाँ पे देखें कि थर्ड, थर्ड में जो महिला, पुरुषों ने जीता तो थर्ड में महिलाओं ने भी जीता। तो महिला ने 2000 में, 2000 में सिडनी ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में आयोजित हुआ था, ठीक है ना। तो ये भी थर्ड में, थर्ड में जीते कांस्य पदक, ठीक है ना, कांस्य पदक ये भी जीते थे, कांस्य पदक ये भी। ये कर्णम मल्लेश्वरी, कर्णम मल्लेश्वरी भारोत्तोलन में जीते थे, ठीक है ना, भारोत्तोलन में ये कर्णम मल्लेश्वरी जीते थे 2000 में। नेक्स्ट हम देखेंगे दोस्तों पुरुष, पुरुष जो जीते थे वो जीते थे 2004 में। 2004 में जो पुरुष जीते थे दोस्तों बीजिंग में, ये 2004 में जो जीते जीते थे एथेंस में, एथेंस यूनान, मतलब यहाँ से जहाँ से ओलंपिक शुरू हुआ था। तो इसमें आए थे, फिर जब इतना जीत लिए इसके बाद थोड़ी से ऊपर आए, ठीक है ना, थोड़ी से ऊपर, जैसे इसमें हमने बात किया था पहले कि थर्ड में जीते थे, इसके बाद अब सेकंड, मतलब कि थोड़ी और प्रयास किए। तो थोड़ी और प्रयास करने में इसमें इन्होंने देखा कि जो 2004 में हम देखते हैं एथेंस में हुआ था सेकंड, सेकंड में उसमें पहले थर्ड थे, इसमें सेकंड, उसमें कांस्य पदक जीते थे, इसमें रजत पदक जीते। वो थे हमारे राजवर्धन राठौर, राजवर्धन राठौर जी थे। और ये किस क्षेत्र से थे? ये निशानेबाजी, निशानेबाजी से मतलब कि संबंधित थे, ठीक है ना। क्वेश्चन आता राजवर्धन राठौर किस खेल से संबंधित है, तो वो है हमारे निशानेबाजी से। इसके बाद हम देखेंगे 2008 में, 2008 में बीजिंग, चीन में जो आयोजित हुआ था, बीजिंग में आयोजित हुआ था, उसमें, उसमें क्या हुआ, उसमें देखेंगे दोस्तों फर्स्ट जो मतलब कि जैसे पहले हमने इस इधर बात कर लिया कि पहले थर्ड जीते, फिर सेकंड जीते, अब फर्स्ट जीते। 2008 में, पहले 2000 में जो उन्नीस सौ बावन में थर्ड में, 2000 में थर्ड, थर्ड में महिलाओं ने जीता, और 2004 में जो पुरुषों ने जीता था सेकंड, और 2008 में जो जीता वो फर्स्ट जीता। फर्स्ट जीता दोस्तों गोल्ड, गोल्ड जीता अभिनव बिंद्रा। अभिनव बिंद्रा ने गोल्ड जीता, ठीक है ना, फर्स्ट 2008 में निशानेबाजी में। कितने मिनट में जीता दोस्तों? ये जीते 10 मिनट में। क्वेश्चन आता है कि अभिनव बिंद्रा किस खेल संबंधित है, तो वो निशानेबाजी से हैं। और गोल्ड जो पर्सनल जीता वो 2008 में जीता। 2008 में तीन पदक जीते गए दोस्तों, तीन पदक जीते गए, वो कौन कौन से हैं इसमें हम देखते हैं। तो ये हमारे दोस्तों हैं, एक, एक तो अभिनव बिंद्रा जीत गया, इसमें हम बात कर चुके एक अभिनव बिंद्रा, दो और जो एक ये गोल्ड है, दो कांस्य पदक जीते गए, मतलब कुल तीन पदक जीते गए। कांस्य पदक दो, सुशील कुमार और विजेंदर सिंह। सुशील कुमार, विजेंदर सिंह। सुशील कुमार जो आते हैं वो कुश्ती से संबंधित हैं, कुश्ती से संबंधित है, और विजेंदर सिंह बॉक्सिंग से, नाम ही पता चलता है विजेंदर, तो ये बॉक्सिंग मतलब कि थोड़ी ताकतवर, ठीक है ना, कुश्ती सुशील कुमार। इस प्रकार से ये एक दो तीन, तीन पदक जो है 2008 में जीते गए। नेक्स्ट हम देखेंगे दोस्तों, तो एक वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसमें जैसे कि हमारा जो अभी वर्तमान में हुआ, इसके पहले हुआ था 2016 में, इसके पहले हम जान लेते हैं 2012, जो जहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मतलब आगे पीछे ही पूछे जाते हैं। तो इसमें 2012 में छः पदक जीते थे, ठीक है ना, टोटल छः पदक जीते थे।
ये लंदन में आयोजित हुआ था, इंग्लैंड के लंदन में आयोजित हुआ था। ये सिल्वर, ठीक है ना, सिल्वर दो जीते थे और कांस्य पदक चार जीते थे। दो प्लस चार यानी छः पदक हो गए। इसके बाद हम इसमें देखेंगे कि जो दो पदक है वह सुशील कुमार कुश्ती से संबंधित है और विजय कुमार निशानेबाजी, इन दोनों ने मिलके मतलब एक एक पदक जीता था। कांस्य पदक में जी, जीते थे मैरी कॉम। मैरी कॉम मुक्केबाजी से, माँ से मैरी, माँ से मुक्केबाजी, ये फर्स्ट में जीते थे मैरी कॉम। दूसरा साइना नेहवाल, साइना नेहवाल बैडमिंटन संबंधित है, ये फर्स्ट में जीते थे। और गगन नारंग, गगन नारंग निशानेबाजी से, योगेश्वर दत्त कुश्ती से थर्ड आए थे। तो इसमें ये देखेंगे दोस्तों कि ये जो ये जो खिलाड़ी हैं ये किस खेल संबंधित है, ये सबसे वेरी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन यही आता है दोस्तों, साइना नेहवाल किस खेल संबंधित है, तो बैडमिंटन संबंधित है। इसमें हम एक इम्पॉर्टेंट देखेंगे दोस्तों, योगेश्वर दत्त। योगेश्वर दत्त जो कुश्ती खेल संबंधित है, ये थर्ड आए थे, ठीक है ना, थर्ड आए थे। लेकिन इसमें जो इम्पोर्टेंट एक आता है कि डोपिंग की वजह से किस खिलाड़ी के जो पदक था उसमें बढ़ोतरी कर दी गई थी, मतलब उच्च पदक दे दिया गया था। तो नोट इसमें हम देखेंगे दोस्तों कि जो हमारा था योगेश्वर दत्त, योगेश्वर दत्त की हम बात करते हैं तो ये कुश्ती में, ठीक है ना, एक जो सेकंड में थे, सेकंड में जो जिनको मिला था, सेकंड में मिला था बेसिक कुदखोव, जो रूस से हैं, रूस से बिलोंग करते हैं। डोपिंग मतलब कि किसी दोषी पाए जाने के कारण, खेल में किसी कारण से दोषी पाए जाने के कारण इनका जो छीन लिया गया था, हक छीन लिया गया था, मतलब जो पदक छीन लिया गया था, और इनकी जगह पर योगेश्वर दत्त को जो पदक मिला सिल्वर पदक, सिल्वर हो गया, ठीक है ना, इनका जो पदक था सिल्वर हो गया। तो ये तीन प्लस तीन हो गए, ठीक है ना, पहले हम दो दो किए, दो प्लस चार किए थे और ये तीन हो गए, तो तीन प्लस तीन ये हो गया सिल्वर ब्रॉन्ज, ये टोटल छः पदक हो गए। इसके बाद हम देखेंगे दोस्तों 2016 में हम देख लेते हैं दोस्तों, जहां से क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट रूप से पूछा जाता है, Rio de Janeiro. Rio de Janeiro में हुआ था ब्राजील में, ठीक है ना, रियो डी जेनेरो ब्राजील में हुआ था। इसमें देखते हैं रैंकिंग, रैंकिंग में देख लेते हैं कि देखेंगे A B C, A B C अपन लिख लेते हैं और इस ये कोड हमारा हो गया, ए से अमेरिका हो गया, बी से ब्रिटेन हो गया, सी से चाइना हो गया। तो ये सबसे ज़्यादा जो गोल्ड जीते अमेरिका ने, फिर ब्रिटेन ने, फिर चीन ने। अमेरिका ने लगातार छः ओलंपिक में फर्स्ट रैंकिंग में रहा है, लगातार छः, मतलब कि सोलह और इसके पहले बारह, इसके पहले आठ और इसके पहले छः, वो चार और इसके पहले दो हज़ार। इस तरह से हम आठ, छः ओलंपिक में लगातार किसने जीता, फर्स्ट रैंकिंग में था अमेरिका। भारत जो है 2016 में जो हम बात कर चुके हैं स्टार्टिंग में ही कि सड़सठवें रैंक में भारत था, ठीक है ना। भारत में इस प्रकार इस बार जो 2016 में मात्र दो, दो पदक जीते गए, मात्र दो खिलाड़ियों के द्वारा पदक जीते गए और टोटल दो पदक जीते गए। पहला हमारा देखेंगे पीवी सिंधु, जो सिल्वर जीता गया था वह पीवी सिंधु के द्वारा जीता गया था। और जो हमारा एक जीता गया था ब्रॉन्ज कांस्य पदक जो जीता गया था साक्षी मलिक के द्वारा, ठीक है ना। ये पीवी सिंधु महिला है, किसमें से? बैडमिंटन से बिलोंग करती हैं, बैडमिंटन से बिलोंग करती हैं, बैड बैडमिंटन से, ठीक है ना। और ये जो साक्षी मलिक है, साक्षी मलिक है जो हमारी साक्षी मलिक, तो ये साक्षी मलिक जो हमारी है कुश्ती से संबंधित है, कुश्ती से, ठीक है ना, कुश्ती से संबंधित है। ये फर्स्ट महिला है, ठीक है ना, फर्स्ट महिला है। ये पीवी सिंधु हो गई और ये साक्षी मलिक हो गई। इस प्रकार से दो पदक भारत ने 2016 में जीते और सड़सठवें रैंक में रहा। 2016 में एक और क्वेश्चन जैसे आता है इसमें दोस्तों कि इसमें जो है खिलाड़ियों की संख्या, खिलाड़ियों की संख्या जो थी, खिलाड़ियों की संख्या जो थी, खिलाड़ियों की, की संख्या, ठीक है ना, खिलाड़ियों की संख्या थी दोस्तों ग्यारह हजार पाँच सौ पैंतालीस, ठीक है ना, ग्यारह हजार पाँच सौ पैंतालीस। और जो इसमें भाग लेने वाले देश थे, भाग लेने वाले, भाग लेने वाले जो देश थे, मतलब कितने देश तो देशों ने भाग लिया, तो वो लिए थे दो सौ पाँच, दो सौ पाँच देश। मतलब इम्पोर्टेंट है दोस्तों इसमें कि आता है कि 2016 में कितने देशों ने भाग लिया था ओलंपिक में, तो 205 लिए थे। और प्रतियोगिता स्वर्ण पदक, स्वर्ण पदक कितने जीते गए, टोटल जो स्वर्ण पदक जीते गए थे दोस्तों, टोटल जो स्वर्ण पदक जीते गए थे इसमें जीते गए थे तीन सौ छः, तीन सौ छः टोटल स्वर्ण पदक जीते गए थे, टोटल स्वर्ण पदक, ठीक है ना। इस प्रकार से ये हमारा 2016 में ओलंपिक हुआ था, ठीक है ना। इसके बारे में हम इस प्रकार से हमारा जो ओलंपिक का टॉपिक ये यहाँ पे ख़त्म होता है और इसके बाद नेक्स्ट खेल की हम बात करेंगे दोस्तों। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एवं शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।